नमस्कार, AglaSem hindi कक्षा में मैं सुनीति मिश्रा आप सबका हार्दिक स्वागत करती हूँ। तो बच्चों, हम लोग पढ़ रहे हैं कक्षा 7 की दूर्वा और आज हम पढ़ने जा रहे हैं इसका 8वां पाठ काबुलीवाला। काबुलीवाला रविंद्रनाथ ठाकुर जी की लिखी हुई एक बहुत ही मार्मिक कहानी है, बहुत संवेदनशील कहानी है और जिसमें हम देखते हैं कि एक काबुली वाले की कोई कहानी सुनकर हम लोग बड़े भावुक हो उठते हैं। ठीक है, तो हम लोग पढ़ते हैं अभी काबुलीवाला। सहसा मेरी 5 वर्ष की लाडली बेटी मिन्नी अगड़म बगड़म का खेल छोड़कर खिड़की की तरफ भागी और जोर जोर से पुकारने लगी, ओ काबुली वाले, ओ काबुली वाले। मैं इस समय उपन्यास लिख रहा था। मैं सोचने लगा, ये मेरी बेटी कितनी चंचल, कितनी बातूनी है। बातूनी मतलब बहुत ज्यादा बातें करती है। अभी कुछ क्षण पहले मेरे पैरों के पास बैठी खेल रही थी और अचानक पता नहीं इसको क्या सूझी कि मिन्नी के, ये अलग बात है कि मिन्नी के इस बात से मुझे अचरज, हैरानी तो नहीं हुई पर परेशानी जरूर हुई। अब मैंने सोचा कि अब मैं अपना उपन्यास कैसे पूरा करूंगा। जो ही काबुली वाले ने हंसकर मुंह फेरा, वो मेरे घर की ओर आने लगा और वो जैसे उसने देखा काबुली वाला हमारे घर की तरफ आ रहा है, वो अंदर भाग गई डर के। उसके मन में एक झूठा विश्वास था कि काबुली वाला जो उसकी झोली है जिसमें उसमें क्या है, सूखे मेवे नहीं भरे रहते, बल्कि वो कुछ बच्चों को उठा लेता है और उसमें 3-4 चुराए हुए बच्चे हैं। काबुली वाला मुझे सलाम करके खड़ा हो गया और मुझे ये बात अच्छी नहीं लगती कि यदि कोई मेरे घर आ जाए तो मैं उससे बिना कुछ भी सौदा लिए उसको ऐसे ही टाल दूं। तो लेखक भी बहुत भावुक है, तो उसने कहा मुझे ये बात अच्छी नहीं लगती, तो इसलिए उसने उससे थोड़े से सौदा लिया और उससे बातें हुई। उसने काबुली वाले से बात की जब लेखक ने, तो पता लगा उसका नाम रहमत है। अंत में उठकर उसने पूछा, अरे बाबूजी आपकी लड़की कहाँ गई? मैंने मिनी के डर को खत्म करने के लिए कि इसका बच्चे को डरना नहीं चाहिए, मैंने उसको अंदर से बुलवा लिया। वह मुझसे सटकर काबुली वाले के चेहरे और झोली की तरफ शक से भरी नजर से देखती रही। क्यों? उसको तो डर था कि इसमें क्या होगा, इसमें तो कुछ चुराए हुए बच्चे हैं। अब उस झोली में से निकालकर उसको कुछ सूखे मेवे देने लगा तो उसने पहले तो राजी नहीं हुई, डर से मेरे घुटने में आकर सिमट गई। कुछ दिन बाद एक दिन सवेरे फिर किसी काम से मैं घर के बाहर जा रहा था तो मैंने देखा मेरी नन्ही सी बेटी दरवाजे पर बैठी हुई बेसिर पैर की बातें कर रही है और उसके पास काबुली वाला भी उसके पैरों के पास बैठा है और मुस्कुरा रहा है, उसकी बातें भी सुन रहा है। बीच बीच में मिनी की बातों पर वो अपनी राय भी बताता था। मिनी को 5 साल के जीवन में अपने पिता के अलावा ऐसा धीरज धारण करके जो उसकी बेकार की अड़गम शड़गम को सुने, वो शायद ये काबुली वाला ही मिला था। मैंने ये भी देखा कि उसका छोटा सा आंचल क्या होता है, ये दुपट्टा जैसे आंचल में खूब सारे बादाम किशमिश भरे हुए थे। मैंने काबुली वाले से कहा, ये सब क्यों दिया, ये मत देना।
फिर मैंने एक जेब से अठन्नी निकाली और काबुली वाले को दे दी। काबुली वाले ने अठन्नी मुझसे लेकर अपने झोले में रख ली, लेकिन जब मैं घर वापस आया तो मेरे घर में उस अठन्नी को लेकर बहुत झगड़ा मचा हुआ था। बार बार मिन्नी की माँ उससे पूछ रही थी, तुझे अठन्नी कहाँ से मिली? बच्ची से। मिन्नी कह रही थी काबुली वाले ने दी थी, मैंने मांगी नहीं थी, उसने खुद दे दी। लेकिन मैंने मिन्नी की माँ को समझाया और मिन्नी को लेकर बाहर गया। पता चला इस दौरान काबुली वाले रोज आकर मिन्नी को पिस्ता बादाम देता है और मिन्नी के नन्हे दिल पर उसने बड़ा विश्वास जमा लिया है और ये दोनों बड़े अच्छे दोस्त बन गए हैं। काबुली रहमत को देखते हुए मेरी बेटी हंसते हुए पूछती, काबुली वाले तुम्हारी झोली में क्या है? रहमत हंसते हुए कहता, हाथी, मतलब उसकी झोली में हाथी है। इस बात पे वो दोनों बहुत हंसते और उनमें एक और हंसी की बात थी। वो कहती, मिनी, रहमत मिनी से कहता, मिनी तुम क्या ससुराल कभी नहीं जाओगी? ससुराल का मतलब तो मिन्नी को पता नहीं था, तो वो उल्टा उससे पूछती, तुम ससुराल जाओगे? रहमत ससुर के लिए खूब मोटा घूसा तान के कहता, मैं अपने ससुर को मारूंगा। मिनी को ससुर में पता नहीं क्या शब्द में बड़ा मजेदार लगता उसको ससुर शब्द, बस वो इतना हंसती लोटपोट हो जाती इस बात को सुनकर। मुझमें देश विदेश घूमने की इच्छा है, लेकिन अपने कमरे से बाहर निकलते ही मुझे घबराहट होने लगती है। इसलिए सुबह अपने कमरे में मेज के सामने बैठकर काबुली के साथ बातचीत करने से बाहर का घूमने का काफी काम हो जाता है। वो टूटी फूटी बंगला में अपने देश की बातें बताया करता था। उसकी तस्वीरें मेरी आंखों में आ जाती थी। मेरी जो मिन्नी की माँ है, यानी मेरी पत्नी, बहुत शक्की स्वभाव की महिला थी। उसको रहमत काबुली वाले पर बिल्कुल भरोसा नहीं था। वो मुझसे बार बार कहती कि देखो इस पे नजर रखा करो, और मैं उसके शक को हंसी में उड़ा देता था। मैं कहता ऐसा नहीं होता, किसी के बच्चे चोरी नहीं जाते। एक लंबे चौड़े काबुली के लिए एक छोटे से बच्चे को चुरा लेना क्या बिल्कुल नामुमकिन है? वो मुझसे बहुत लड़ती। कौन? मिन्नी की माँ। उसको डर लगता था उससे। लेकिन वो कहता, लेखक ने कहा, मैं इतने अच्छे इंसान को अपने घर आने पे केवल शक के आधार पे रोक नहीं सकता। तो इसलिए काबुली वाले का और मिनी का और रहमत जो लेखक है उनका सबका मेलजोल बना रहा। इधर माघ के महीनों के बीचों बीच रहमत अपने देश चला जाता हर वर्ष। इस समय वो क्या करता, अपना सारा उधार रुपया वसूल करने में लगा रहता। लेकिन एक बार वो मिन्नी से जरूर मिलता, अगर सुबह नहीं तो शाम को। अब एक दिन सवेरे मैं अपने कमरे में बैठा पढ़ रहा था, तभी जोर का बाहर हल्ला सुनाई दिया। तो देखा कि दो पुलिस वाले, दो पहरे वाले रहमत को बांध के ले जा रहे हैं और उसके पीछे तमाशा देखने वाले लड़कों की टोली चली आ रही है। रहमत के शरीर और कपड़ों पे खून के दाग हैं और पहरेदार वाले, जो पुलिस वाला था, पहरे वाला, उसके हाथ में खून से सना छुरा है।
मैंने बाहर आकर पहरे वालों को रोककर पूछा, मामला क्या है? मालूम हुआ कि एक पड़ोसी ने रामपुरी चादर के लिए रहमत से कुछ रुपया उधार लिया था और उसने झूठ बोलकर पहले पैसे उधार लिए और जब इसने अपने देश जाने के लिए पैसे मांगे तो उनको पैसे देने से इनकार कर दिया। इसी बात पर दोनों का झगड़ा इतना बढ़ गया कि रहमत ने क्रोध में आकर उसको छुरा मार दिया। अब तभी मिन्नी बाहर आ गई। वो चिल्लाने लगी, काबुली वाले, ओ काबुली वाले। पलक मारते ही रहमत का चेहरा आनंद से खिल गया। वो उसके पास आज झोली नहीं थी। मिनी ने छूटते ही उससे पूछा, तुम ससुराल जाओगे? रहमत ने हंस के कहा, वहीं तो जा रहा हूँ। मिनी को उसका जवाब हंसी भरा नहीं लगा। फिर वो हाथ दिखा के बोला, ससुर को मारता पर क्या करूं, हाथ तो बंधे हैं। तो बोली वो कितनी भी छोटी बच्ची है, पर उसको लगा कि कुछ तो गलत हो रहा है। छुरे मारने के अपराध में रहमत को कई वर्षों की जेल हो गई। मैं उसकी बात करीब करीब भूल गया और मिनी भी उसे भूल गई। धीरे धीरे वो बड़ी हो गई और उसके अन्य मित्र बन गए। अब वो मुझसे पहले जैसी बातचीत नहीं करती थी। किससे? लेखक कह रहा है कि मैं पिता हूं, लेकिन फिर भी वो मुझसे जैसे पहले छोटी थी बहुत प्यार की बातें करती थी, अब वो बड़ी हो गई तो सयानी हो गई। बहुत सुहावनी सुबह थी, मेरे घर में शहनाई बज रही थी और उसके स्वर मेरे हृदय को रुला रहे थे। क्यों? क्योंकि उसकी बच्ची की शादी थी आज। सुबह से ही विवाह की तैयारियां हो रही थी। मैं बाहर कमरे में बैठा हिसाब देख रहा था। अचानक से रहमत आकर सलाम करके खड़ा हो गया। मैं पहले तो उसको पहचान नहीं सका क्योंकि उसके पास ना वो झोली थी ना कुछ, और शरीर भी कमजोर हो गया। फिर जब पास आया मैंने कहा, अरे रहमत तुम कब छूटे? उसने कहा, कल शाम को ही मैं जेल से छूटा हूं। बात सुनकर कानों में जैसे खटका हुआ। आज के शुभ दिन ये आदमी ना आता तो अच्छा रहता। तो मैंने उसे कहा, देखो आज हमारे घर में बहुत काम है, तुम आज चले जाओ। बात सुनते ही वो चला गया। फिर उसने कहा, वापस आके बोला, क्या एक बार मुन्नी को देख सकूंगा? शायद उसको विश्वास था मिनी अभी भी वैसी ही होगी, छोटी सी बच्ची, और काबुलीवाला कहते हुए दौड़कर आएगी और उससे बच्चों जैसी बातें करेगी। और वो उसके लिए अंगूर, किशमिश, बादाम भी लेके आया था। मैंने कहा, देखो आज घर में काम है, आज वो किसी से नहीं मिल सकेगी। <clears throat> वह दुखी मन से सलाम बाबू कह के जाने लगा। पता नहीं मुझे उसके जाने पे कुछ अच्छा नहीं लगा। मुझे लगा जैसे ये बहुत दुखी हो गया। तो लेखक बहुत, मैंने पहले ही बताया, लेखक बड़ा संवेदनशील है, भावुक है। उसने कहा, अच्छा रुको वापस आओ। उसने उसे बुलाया कि मैंने उसे वापस बुलाया तो काबुली वालों ने पास आके कहा, सुनो अच्छा जब मिनी को ना आप ये काजू बादाम और ये सब दे देना। और जब मैं उसको पैसे देने लगा तो उसने कहा, नहीं बाबूजी, जैसे आपकी लड़की वैसे ही मेरी लड़की, वास्तव में मेरी भी अब मेरे देश में एक मिनी जितनी ही छोटी सी बच्ची है, तो मैं तुम्हारी बच्ची के लिए इसीलिए मेवा लेकर आता हूँ, सौदा करने नहीं।
यह कहते हुए उसने अपने कुर्ते में से जो उसमें एक मैला सा कागज था वो निकाला और उसने बताया, उसने मेरी टेबल पर वो खोल के रख दिया। तो उसमें छोटे छोटे पंजों के निशान बने हुए थे, तो कोई फोटो नहीं थी, कुछ भी नहीं। तो उसने बताया कि मैंने अपनी नन्ही सी बिटिया के हाथों में कालिख लगाकर ये छाप ली हुई थी और मैं इसी को अपनी बेटी की यादगार के तौर पे हमेशा रखता हूँ। अब जैसे वो उसने वो दिखाया उसको कि टेबल पे जो छोटा सा जो कागज है जिसपे उसके बच्चों की छाप है, ये सब देखते ही लेखक ने कहा कि मेरी तो आंखें छलछला गई। उस समय मैंने समझा कि जो वो है वही तो मैं भी हूँ, वो भी एक पिता है और मैं भी एक पिता हूं। तो उसको बहुत बुरा लगा लेखक को और उसने तुरंत मिन्नी को अंदर से बुलवा लिया। शादी के लाल साड़ी पहने, माथे पर चंदन लगाए, बहु वेश में लज्जा से आकर मिनी मेरे पास आके खड़ी हो गई। और जैसे उसको काबुली वाले ने देखा वो तो सक पका गया, ना तो उससे पुरानी बात हो पाई। वो हंस के धीरे से बोला, मुन्नी तू ससुराल जाएगी? रहमत का प्रश्न सुनकर वो लज्जा से मुंह फेर कर दूसरी तरफ खड़ी हो गई। क्यों? क्योंकि अब वो ससुराल का मतलब समझती थी। मुझे काबुली वाले और मिनी की पहली भेंट याद आ गई। मैं भी कुछ दुखी हो उठा। मिनी के चले जाने पर गहरी सांस लेकर रहमत जमीन पर बैठ गया। अचानक उसकी समझ में साफ आ गया कि इतने सालों में जैसे मिनी बड़ी हो गई, इसी प्रकार से उसकी बेटी भी बड़ी हो गई होगी। इन 8 वर्षों में उस पर क्या बीती होगी यह भी कोई जानता है। उसका चेहरा ये सोचकर दुख और चिंता से भर उठा। मैंने उसके हाव भाव को पढ़ लिया और मैंने क्या किया, एक नोट निकालकर उसे देते हुए कहा, रहमत तुम अपनी बेटी के पास अपने देश। तो लेखक ने क्या किया, एक नोट निकालकर उसे देते हुए कहा कि रहमत तुम अपनी लड़की के पास देश वापस लौट जाओ और तुम मेरी बेटी को भी आशीर्वाद दो। तो ये थी रविन्द्रनाथ टैगोर की कहानी काबुलीवाला। ठीक है, तो आशा करती हूँ आपको ये कहानी अच्छी तरह समझ में आ गई होगी। अब हम मिलेंगे अगले पाठ के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।